चलिए, so CSEET का हम जो है, आज हमारा सब्जेक्ट कर रहे हैं, CSEET का हम सब्जेक्ट कर रहे हैं, quantitative aptitude, quantitative aptitude का मतलब होता है बेटा, कि quantity क्या होती किसी भी चीज़ की पहले यह बताईए, numerical terms में उसकी value, किसी भी चीज़ की quantity क्या होती है, numerical terms में उसको क्या कर दिया है, measure, क्या कर दिया है, when you measure something in numerical terms, कोई भी unit हो, unit of measurement आपको बताई, कोई भी हो सकती है, अब आप 1 milk, 2 milk नहीं बोल सकते, आप क्या बोलते हो, 1 liter, 2 liter, 3 liter, ऐसे ही बोलते हो, ठीक है, वो उसकी क्या होगी, quantity, ऐसे 1 meter, 2 meter, 3 meter, क्या होता है, कुछ भी जो चीज़ measure होती है, ऐसे, for example, cloth, cloth क्या meter में measure होता है, distance का meter, kilometer में measure होता है, तो, अलग-अलग चीज़ों की क्या होती है, अलग-अलग unit of measurement, और उससे हम उनकी क्या निकालते है, quantity, quantity, so, इन quantities को लेके, आप real life application कैसे करते हो, जो आपके mind की ability है, उसको हम क्या कहते है, quantitative, बस इतनी सी बात है, यह क्या देखना चाहरे है, अगर हम real life में आपको बोलें कि मेरे पास 10 एपल है, उसने मेरे से 5 एपल यह ता आप बता पाते हो real life में है, नहीं, बस इतना सा देख है, तभी यह जादा marks का नहीं है, बट real life में यह बहुत सारे अलग competitive exams में बहुत जादा आता है, जो topics हम करने वाले, so, हम पहले जो है, हमारे major topics करेंगे, जो word problems से related होते है, फिर हम हमारी mathematical करेंगे, ठीक है, so, हमारा पहला topic है percentage, पहला topic है percentage, और तो बेटा percentage, कोई बता सकता ह मैंने आप पर एक term बोली percentage, आपने अभी तक इतनी गो करी है, 12 मेरे इतने percent है, 10 मेरे इतने percent है, इतने percent है, बैटरी कितने percent है, सब देखते रहते है खून में, laptop कितने percent charge है, क्या होते बैटे percentage, part of something, बलकुल, इन्होंने का part of something, क्या मतलब हुआ, कि अगर मेरी battery total 100 है, so, अगर मैं अपनी चीज को 100 parts में divide करता हूँ, so, इसमें से मेरी कितनी charge हैं भी, मैं आपको बोलू, कि मेरे पास 100 shoes है, 100 pair of shoes है to sell, मेरे 30 percent shoes sell हो गए, 70 percent बच गए, so, 70 percent, इसका मला मेरे पास quantity wise कितने shoes बचे हैं, आपने कैसे बताया, कि 100 होगा total है, उसका part 30 बिच चुक है, so, part 70 कि अभी भी मेरे पास, बिल्कुल, और इसमें क्या एक छोटी सी trick होती है, बच्चे इसमें पताया क्यों confused हो जाते हैं, 22.5, 12.5 percent, वो क्या करते हैं, फिर पर में शुरू हो जाते है, 12.5, 12.5 divided by 100 into this, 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 लंबी calculation, आपने भी मेरे को बताया सीधा, कि अगर मेरे 30 percent shoes बिख चुके हैं, तो 70 percent shoes मेरे पास बचे हैं, इब आप बता, 30 percent को मैं कैसे लिख सकता हूँ, क्या मैं ऐसे लिखता हूँ, क्या मैं 30 percent को ऐसे लिखता हूँ, तो क्या इसको मैं 3 by 10 लिख सकता हूँ, कैसे, 0 से 0 कट, क्या 70 percent जो मेरे पास बचे उसको मैं ऐसे लिखता हूँ क्या उसको मैं ऐसे लिखता हूँ बेटे जो में ट्रिक बता रहो ना भी या आपके सिर्फ इस exam में नी हर competitive exam में आपके कम से कम नी तो 5 से 7 minutes बचा सकते हैं and 5 से 7 minutes ये ने competitive exam means the decision between pass and fail तो अभी इसको ध्यान से सुनना आगे जो मैं कहने वाला हूँ सो मैंने ही क्या किया बेटे क्या इसको fraction बोल सकता हूँ मैं कि 70% क्या fraction है 7 by 10 सो अगर सीधा मैं इसको किसी चीज से multiply करूँ जैसे आपने का कि 100 shoes total थे 70% मेरे पास अभी बच्चे है तो आपने सीधा क्या क्या 7 by 10 into 100 किया क्या है इसका answer 70% of 100 ही निकाल रहा हूँ है तो answer भी इसका terms को units में आएगा 70 units आगया क्या 100 का 70% 70 ही है सो क्या इसका मतलब कि ये fraction वाला formula ठीक है बिल्कुल ठीक है चलिए एग्जाम में अगर हमें time बचाना है हमें इन percentages को किस में convert करना है fractions में जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अब जैसे कि मैंने आपको बताया 25 by 100 आम बच्चे ऐसी लिखते हैं जाय जादे इसको 0.25 लिख देंगे लेकिन वो अभी executive level पर करना है अभी नी सो क्या इसको मैं 1 by 4 लिख सकता हूँ बताओ कैसे 25 by 4 जा 52 percent को मैं क्या लिख सकता हूँ 1 by 2 75 percent को मैं क्या लिख सकता हूँ very good अब बच्च 12.5 percent को मैं क्या लिख हूँगा कैसे 25 का half है 12.5 तो कैसे इसको अगर मैं 1 by 2 करूँगा 1 by 8 आएगा तो इसकी क्या value होती बटा 1 by 8 टीक है और अबर आपको detail में करना है तो आप लिजिए 125 divided by 1000 ये 1 by 8 ही आएगा ठीक है तो बेटा आपको अपना mind open रखने जैसी percentage के questions आएगे mainly questions बस ऐसी आएगे ये इसका इतना percent है total बताओ ये इसका इतना percent है तो इसका इतना percent कितना होगा for example अभी मैं shoes वाले example दोबारा लेता हूँ अभी मैं shoes वाले example में दोबारा लेता हूँ आपके लिए मैंने का बताया मेरे कितनी sale हुई 30 percent तो आपने सीधा बताया सब 30 units तो आपने sale कर दिये मैंने पूछा मेरे warehouse में कितने मचे हैं 70 units ठीक है पकता चलो अब एक छोटी से trick खेलते हैं आपके साथ देखते हैं कौन कितना alert है मैंने आपसे यह पूछा कि अब जो बचेवे units थे उन में से मैंने 10 percent और sale करती है यह चल यह छोड़िये 10 percent मेरे चोड़ी हो गए अब बताईए मेरे कितने चोड़ी हो गए कैसे क्या 70 units बचे बिल्कुल आपने ठीक answer दिया है तो 70 percent का क्या मैंने 10 percent कर दिया बच्चे बताई जा कर देते हैं 100 का 10 कर देते हैं और वो आख question में देंगे आपको option तो क्या यह 7 आ गया इसका मतलब मेरे कितने shoes चोड़ी हो गए so remaining units कितने बचे हैं मेरे पास बहुत अच्छे कैसे 70 में से 7 मेरे चोड़ी 30 मेरे big guy 70 बचे उसमें से 7 चोड़ी हो गए बचे कितने हैं और इस ही जाधा को percentage को topic finish इतना सा है अभी थोड़ा सा बस advanced level का करेंगे चोल एक question देखिए देखते हैं अब आपको अब यह question मैंने आपको पहले ही बताया quantitative attitude ऐसी चीज है 5 मिन बाद आप solve करेंगे मेरे से पहले एक showroom है there is a showroom there is a showroom of cars showroom of cars ठीक है it's sold it's sold 30% of the cars kept in the stock 30% of the cars जो भी मेरे पास showroom में थी वो मैंने क्या कर दी fail कर दी क्या कर दी stock में मेरे कितनी मची हैं अभी चलिए 301 cars लिखिए 301 cars are still in stock तो बढ़े 301 कितने percent है मेरा total का so what was the original stock बताईए कैसे करेंगे इसको आप बताईए पहले मैंने आपको बतादे 70% stock के कितना है 3001 so 100% stock कितना होगा चलिए आप लोग एबाद खुद solve करके देखिए और मैं आपको options देदेता हूं options देदें आपको साथ साथ 430 400 435 432 चलिए शुरू कीजिए और अगर आपका answer आता जा रहा है please बताते चलिए एक answer आया है 430 और किसी का कोई answer कोई calculator प्लीज यूज नहीं करेगा ना phone का ना वैसे अब जो आपको practice करने है खुद की calculations, खुद की mindset और बताए और किसी का कोई answer और हाथ बगर पर please calculation मत कीजेगा ये skin बहुत sensitive होती है जादा ink नहीं आने चाहे rough work का एक छोड़ा सा column प्लीज बना लिजे अलग से एक answer आपका है 430 और किसी का कोई answer चली आप बताए आपने कैसे निकाला 430 चली इंका method बिलकुल आपने का total stock बिलकुल यह आएगा बिलकुल यह आएगा आपका 430 बिलकुल ठीक answer चली अब समझते क्या है यह actually आपने ratio पड़ी भी है ratio सबने पड़ी भी है तो मैंने क्या बताया fraction में 70 बसंट कितना होता है 7 by 10 तो यह आपका 7 वाला पार्ट है 301 7 वाला पार्ट है 301 अगर मैं एक पार्ट पूछू तो यह क्या है 301 इंटू 10 by इंटू 1 by 7 अगर आपका 7 पार्ट है 301 तो 1 पार्ट हो गया इंटू 1 by और 10 पार्ट हो गया 301 इंटू 10 by 7 तो अगर आम भाशा में बोलें तो अगर आपको total निकालना है तो divide करना किससे की वह कितने percent है multiply करना किससे 100 यह simple सा formula याद रखिए और किसी को अगर deep logic समझने तो उसका deep logic ही है क्यों 7th पार्ट इतना है तो 1 पार्ट इतना होगा और 10th पार्ट इतना होगा deep में अभी ना गुशिये जादा बस अभी इतना समझ लिए into में नीचे कितने percent है वह उपर 100 ठीक है तो सीधा 300 बन से आपको क्या करना था into 100 by 70 यह x वाला method लेके x वाला method लेके solve कीजिए चलिए अब सबको समझ आगे क्या करना है किसी हो कोई doubt इसमें इसमें एक और car showroom ले ले लेते फिर एक car showroom has some cars in stock एक car showroom है कुछ cars है उसकी stock में staff हमारा काफी अच्छ है भी staff sells 22.5% of the cars in stock पहले बताओ 22.5 by 100 fraction मताओ मुझे इसका 22.5% कौन बताएगा फटाफटी यह निकालो पहले 22.5 by 100 क्या fraction मनेगा छोली आपके लिए और असान मना देते है 225 divided by 1000 चिक है एक आंसर आए और कोई आंसर एक आंसर आए और कोई आंसर किससे डिवाइड करें आपने एक आंसर आए 25 से डिवाइड करके देखते है 25 नाइन जार बड़े टेबल बहर स्टॉम होनीजी है 25 नाइन जार और नीचे 40 चो आपका आंसर आएगा बटा 9 by 40 आपका आंसर आएगा 9 by 40 यह गलती एक्जाम में नहीं करने ठीक है बटा जो 1 upon 8 है वो at 12.5 225 नहीं यहाँ पर 225 है ठीक है तो आंसर क्या बटा इसकी value 9 by 40 तो अब इतना बतादो मुझे 9 वाला part मेरा का sold हो चुका है तो 40 वाला मेरा total है unsold कितना हुआ यह unsold है यह unsold है और इसकी value है 3875 the stock of unsold cars is 3875 the stock of unsold cars is 3875 तो क्या है 31 by 40 part हो गया मैंने अभी क्या बताए क्या करना 3875 into 40 by करिये आजे समय जब simple लग रहे है थोड़ा कि 31st part हमें दिया वह 40 part हमें निकाल रहे है आपको मैं option दे जेता हूं 4900 4700 5000 and 5100 a b c d बताइए अब बेड़ा इसमें आपकी multiplication division की knowledge काम आएगी इसमें कोई trick अभी नहीं है चलिए साथ में करें चलिए करिए बिलकुल एक answer आए बेड़ा 5000 दो answer आए 5000 और कोई है जिसका कोई और answer हो तीन answer आए 5000 नहीं copper 5000 तो सबका answer 5000 is the correct answer very good simple सी बात है 31 into 125 आए गए है 120 बस आपको थोड़ी सी calculation लंबी दे सकते हैं वो concept बिलकुल easy आएंगे concept में वो नहीं गुमाएंगे बस आपको हलकी सी calculation उनका इतना दो बनता आएगे इतना दो उनका भी बनता आएगे थेलके बोलिए बेटा ये question में गिवन है 3875 remaining stock ये question में गिवन है आपको figure उसकी value है 3875 31 by 40 की value है 3875 ठीक है किसी कोगे doubt बेटा विलकुल genuine doubt है आ सकता किसी कोगे चली आगे चले चली ये वाले आपने cards तो काफी बेश दी अब थोड़ा सा हम election में जाते हैं थोड़ा सा अब हम election में जाते हैं ठीक है लड़ा election चली election लड़ते हैं इन्हें voting system इन्हें voting system इन्हें voting system there are two candidates एक voting system है उसमें कितने candidates हैं मेरे पास A and B A and B अच्छी बात है दो candidates democracy है जादर लोग होने चाहिए चलो 25% of the votes 25% of the votes were invalid were invalid were इसका मतलब ये गिने नहीं जाएंगे ये गिने नहीं जाएंगे अब जो हमारे A है he got 65% of the total valid votes एको कितने मिले total number of votes भी आपको दे दिया गया है total number of votes are 14,000 total votes कितने गए how many valid votes इस भी दे देते हैं अगर कोई solve करना चाहे आगे तो match कर सके 3675 4900 5000 and 3775 मुझे पहले आप लोग मिलके ये समझाइए न करूं किया मैं भूल गया मैं बूल गया मैं बूल गया बताएए क्या करो इसमें कैसे solve करो पहले देखो बेटे निकालिए बी की percentage कितनी बनी 10% बी की कैसे 25% invalid होगे 75% बच गए और 65% तो केला लेगे बचे कितने easy और इसके साथ आपका answer बिलकुल गलत है दूसरा 35% कि ये 65% ले गया और B35 ये भी बिलकुल गलत है अब क्या करें नहीं तो दूनों eject कर दिये तब अप्रोश बदले थोड़ी ध्यान से देखी अब एक example दिया था मैंने शुरुआत में किसका जूते चोरी होने का उसको याद कीजे अगर आपका answer 3675 वारा बिलकुल ठीक आ रहा है बताई ये class को कैसे किया जूते चोरी होने के example में मैंने क्या बताया था अगर 10% जूते चोरी होने तो बचे भी चोरी होने यानि कि actual में कितने चोरी होने 7% इन्होंने पताई क्या किया मैं बताता हूँ इन्होंने ये किया कि invalid vote से valid vote कितने हो गए 75% तो A को 75% का 65% मिले होंगे अब इसके 65% और 35% बच गए तो B को 75% into 35% और into 14,000 ऐसे निकलेगा आपका answer समझ आया या नहीं आया ये समझ लीजे कि कितने परसंट vote चोरी हो गए 25% vote तो चोरी हो गए तो उनका तो कोई आप जो बच गए वही तो total बन गए मेरे ने तो जो 75% बचे मेरे total आउ तो उन 75% का 65% A ले गया और उनका 35% B ले गया समझ गए ये गलती प्लीज एक्जाम में मत कीजिएगा अब कीजिए अब आगे समझ आब कीजिए अच्छे से ये गलती एक्जाम में बहुत भारी बढ़ती है चलिए 35 by 100 into 3 by 4 लिख दू 75% को इन्टू 14,000 तो इतने 0 से इतने 0 गए ये भी हमें टाइम अपना बचाना है करिए इन जीनों का टोटल 140 का डिविजिबल है फोर्स है 35 फोर्स है सिम्टल सी बात है अगर लास्ट के टू डिविजिट्स आपके डिविजिबल है तो आपका नंबर डिविजिबल होता है फोर्स है 35 इंटो 35 तो ये सालवर बच्छे से सो ये इंग में बेटा आपका अंसर है अगर 3675 अब देखे अब आ रहा है दोबारा समझाओं ये हुआ क्या कि 25 परसेंट तो मेरे इन्वालेडी हो गए बचे वे मैंसे ही मैं काउंट करूँ सो बच्चावा मेरा नया टोटल हो गया तो अब उसका 65-35 करूँगा मैं ठीक है कोई डाउट आगे समझे सो मैंने क्या का कंसेप्ट थोड़े जाद हो हार्ड नहीं है बस इसमें क्या है वेटा आपको दिमाग बहुत एक्टिव रखना है आप दिमाग से आप जो है वो नहीं कर सकते इसमें चलिए अब एक और नहीं टाइप करते है परसंटेज मेंहें परसंटेज बेटा बहुत अच्छा टॉपिक है और हर इग्जामीनेशन में बहुत अच्छे से कूचा जाते हैं जिसमीं भी एक स्मेवस में आते है टो अमाउंटेव नैंक अककॉंट्स अर्यापिक की म्हसम दो दोस्तें अकाश and are such that the sum of 5% of Akashi's amount इसमें अच्छी बदे क्या होता है? बच्चे डर जाते क्या देखके इतने सारी percentages of Akashi's amount and 4% of Vikashi's amount Vikashi's amount is 2 3rd of the sum of 6% of Akashi's amount and 8% of Vikashi's amount find ratio of amounts of Akashi and Vikashi's पहले 2 minutes लगाके इस question को ध्यान से पढ़िए कि पूच क्या रहा है? नहीं बिल्कुल भी नहीं option दे देते चलिए अगर आपको solve करना है? आपके option है 4 is to 4 4 is to 3 3 is to 4 and 1 is to 2 यह बेटा question क्या कह रहा है यह यह कह रहा है अगर मैं Akash की amount का 5% Vikashi's की amount का 4% को add करूँ so अगर मैं तो वो 2 3rd होगा Akash की 6% और Vikash की 8% so यह मेरे से actually indirectly के equation बनाने को कह रहा है let Akash's amount भी x ले लिजे Vikash का क्या ले लेंगे हम? y so यह मेरे से क्या कह रहा है indirectly so Akash का कितने है? 5 by 100x plus 4 by 100y is equal to 2 by 3 into 6 by 100x y अभी equation को बस हमें क्या करने है पीटा? solve गता so चलिए छोटा सा इसको छोटा कर देता है 3 को मैं इधर ले जाता हूं cross multiply करके so 15x plus 12y upon 100 upon 100 is equal to 2 into 6 2 into 8 16y so बेटा भी तीनो सबका 100 common हो गया so मैं इसको cut कर दूँगा सबका 100 common हो गया तो cut कर दूँगा तो यह बन गया बेटा मेरा 15x plus 12y equals to 12x plus 16y ठीक है? कोई डाउट solve हो जाएगी पेटा अब यह अब solve हो जाएगे बसान लग रहा है? एक answer है 3 is to 4 कैसे? 3x is equal to 4 भाई यह कर दिया आपने 16x minus 12x और 16y minus 12y अब एक चीज़ देखो ध्यान से xy y अगर मैं करूँ तो 4 by 3 नहीं हो है? इसलिए बोलते हैं दुरगटना से देर बढ़ी और इसलिए आपको options में 3 by 4 भी दिया हो है? 4 by 3 भी दिया हो है इसलिए और करेक्ट आंसर विल भी कैसे लगा है question? equation solve करने के बाद जल्दी नहीं करनी पहले ही यह बनाना है आपको x by y तक आना है ठीक है? कोईट आउट आउट किसी को सब समझा रहा है? very good चलिए अब देखते कितने सेसे अब आप लेंगे question sum of 15% of sum of 50% of Akash and Bikesh और Bikesh का बेटा ले लेते इस बार कितना ले? 12% ले लेते चलिए Akash का 15, Bikesh का 12 ठीक है? is 2 x 3rd of sum of 24% of Akash and 32% of Bikesh 32% of Bikesh 24% of Akash and 32% of? बनाईए equation भड़ा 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 Akash 24% of Bikesh का 22% बिलकुल equation क्या मेरी ऐसी कुछ का चुल लगेगी? 15 x plus 15 x upon 100 plus 12 y upon 100 is equal to 2 upon 3 24 x upon 100 plus 32 y upon 100 तो क्या में 3 को दोबारा से उदर ले जा सकता हूं? क्या में 3 को उदर ले जाऊंगा? 45 x upon 100 36 y upon 100 48 x upon 100 and 64 y upon 100 क्या बेटा? क्या बेटा यही आ रहा है सबका? यही आ रहा है सबका? सो इस सारे 100 गए सो यह क्या बन गया? 45 x plus 36 y 48 x plus 64 y सो मैं इदर 48 x को इदर ले जातों minus का 3 x और इदर 14 minus 6 8 and 5 minus 3 2 सो क्या यह मेरी किसी भी option में है? सो मेरा answer है none of the above none of the above मेड़ा इसमें क्या होता है? जब भी minus आता है नहीं एक में तो invert हो जाता है जब भी एक में minus आता है ratios आपस में invert हो जाते है ठीक है? आगे चले किसी को कोई doubt percentages में अभी भी इसी के साथ आपका percentage का topic इस होगा अब अगला topic मैंने आपको fraction word इसलिए बोलो कि अगला topic fraction ही है और यह बहुत important है यह बहुत जाजा important है fraction पहले एक specific question लिखते हैं एक specific situation देखते हैं फिर हम आगे बढ़ते हैं word problems पहले थोड़ी देर में जाएंगे पहले specific situation देखते हैं बेटा यह number आपको दिख रहा है 0.203 दिख रहा है सबको यह number कुछ अलग है यह चाहिए repeat होता जाए रहा repeat होता ही जाएगा unlimited times तर यहाँ पे हम क्या लगा लेते हैं bar कि unlimited times तर repeat हो रहा है यह बेटा कब आता है जब आपके denominator में कोई भी जो है 999 तो वहीं रुख जाता है अगर 1000 होता 10,000 होता वहीं रुख जाता है 999 ऐसी चीज़ हो बार-बार repeat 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 करती रहती है so xy यह बस आपके लिए जानकारी के लिए है xy 999 is equal to 0.x bar हमेशा यही रहता है xy 999 is equal to 0.x so बेटा इसका क्या answer होगा मैं आपका option दे रहा हूँ अब आप खुद बता देंगे 2 second में 203 by 999 203 by 1000 406 by 2000 and 101 by 499 क्या answer है first one ठीक है एक specific case है जो आपको पता होना चाहिए कि exam में आया तो आप freely score कर सके सबसे easy question होता है अगर पता हो यह तो बच्चे डर जाते है यह तो बच्चे डर जाते है अब आते हम actual questions पर जो word problems related आएंगे 1 5th of 1 3rd of a number 90 So what shall be 3 5th of that number What shall be 3 5th of that number Your options are 900 2250 90 and 8100 चलिए आप खुद solve करके देखिए पहले कि question कहना कह चाता है और जब हम इसको solve करेंगे ना 2 minute का भी answer निकलेगा इसका 2 minute का भी answer नहीं है और इसका 8100 एक answer आया बैटे 8100 और कोई answer किसी का और कोई answer किसी का और कोई और answer है प्लीज बताएए हम फिर देखते हैं क्या करने है इसमें लेकिन थोड़ा सा solve करने कोशी कीजिए बरिये मत प्लीज बताएए 8100 8100 8100 सुलिए एक answer आया बैटे 2250 और किसी का कोई और answer किसी और कोई answer बेटे जल्दी करो एक्जाम में थोड़ा time management भी करने बाद में आपका 8100 कैसे आया बेटे आपका ठीक answer है 2250 is the correct answer 8100 आपका wrong है 2250 is the correct answer देखते कैसे देखें क्या हुआ अगर हम नॉर्मल भाशा में बात करें x लीजिए x into 1 by 3 into 1 by 5 equals question में given है 1 5th का 1 3rd या 1 5th का या 1 3rd का 1 5th एक ही बात है क्या यह है so x is equal to 19 into 3 into 5 wait out इसमें अब मेरको निकालना है 3 by 5 x so मैं सीधा सीधा put कर सकता हूँ छीक है यह गलत है इतना वाव बस छीक है गलत है उल्टा करना है सीधा करना है 3 by 5 करूँगा 5 by 3 करूँगा यहां पर बिटा होगा 5 by 3 so 3 से मेरा 3 ही गया 3 से मेरा क्या गया 5 5s are 25 into 90 ठीक है किसी यह कोई डाउट ठीक है ना मैंने पक्का कौन मुन गया है मैंने ठीक है मुझे नहीं लग रहा मैंने ठीक है एक बात बताओ जब x is equal to 9 into 3 into 5 है जब x is equal to 90 into 3 into 5 है 3 by 5 x के टाइम पर आप 5 by 3 क्यों कर रहे हो सीधर दोनों साइड बे 3 by 5 3 by 5 से मल्टिप्लाइ नहीं कर सकता मैं मल्टिप्लाइंग जैसे आप पहले लिखते थे मल्टिप्लाइंग बोथ साइड बाइ 3 by समझ गए है मैंको का value चाहिए 3 by 5 x की सो 90 x 3 x 5 x 3 by 5 पेटा आपकी यही confusion मुझे दूर करनी थी मेरे खायसे मैंने option में 8100 लिख दिया है वह 810 है बिल्कुल 810 था तो मुझे पदा था कोई ना कोई 2250 जरूर निकालेगा मुझे पदा था 2250 जरूर एक बार को तो निकलेगा इसलिए मैं सोचा वेट करते हैं पहले और किसी कोई answer आता है फिनका doubt अच्छे से clear करते हैं चलिए 5 से मेरा 5 cut 33's are 99's are 810 810 is the correct answer नए अब अब आगे समझत यह गलती बच्चे करते ही करते 5 by 3 से multiply कर आते हैं पेड़े सिंपव सी गाते हैं आपने x की value अलड़ी निकाल दी 19 to 3 into 5 5 by 3 का क्या sense बना कुछ बना नहीं बनाना इसलिए अब आगे समझ आतने गलती कहा करी रही है आपको 3 into 5 ही करना है अर चीज complicated नहीं होती अब देखते हैं आपको कितने अच्छे समझा है लिखी अगला question 2 by 5th of 1 3rd of ए नमबर लेकिन डरना विलकुल नहीं है चाहे गलत आंसर है बताना जरूर है 250 2 by 5th of 1 3rd यानी x into 2 by 5 into 1 by 3 equals 250 बहुत अच्छे so 1 3rd क्या होगा बेटा इसका 1 3rd of number क्या होगा 1 3rd of number क्या होगा आपके options हैं 525 750 625 125 एक आंसर है 625 कैसे बेखो 2 by 5 into 1 by 3 2 by 5 into 1 by 3 x equal to 250 सबको समझ आ गया ? मुझे क्या चाहिए ? क्यों 1 by 3 x नहीं चाहिए ? क्यों क्या जरूरद है ? 1 by 3 x को ऐसी रहने तो ? क्यों एक स्टेप बढ़ा रहे हो ? पहले आप फुल निकालोगे फिर 1 by 3 अलब करोगे और बीच में और calculation mistake होगी तो question गया question तो गया नहीं थी तिर में ? simply ऐसे कर दो 1 by 3 x equal to 250 into pi by 2 answer देख लो भाई आएगा ? समझ गया ? मैंने क्या बोला ? मेरको चहिए 1 by 3 x ही सुनो पहले आप कह रहे हो sir पहले आप 3 से multiply करो फिर 3 से divide करो एक step बढ़ गया ? एक step बढ़ने का अलब exam में और time भी लग जाएगा जाएगा समझ गया ? step हमें कम से कम करने बढ़ाने नहीं है अब आपके कोई step marking नहीं है अब बस answer ठीक होने की marking है कोई doubt किसी को ? simply क्या कर दो ? 1 by 3 x तो अपने आप ही निकल जाएगा ठीक है ? चले आंगे shall we move ahead proceed ? answer बिड़ आपका 625 आएगा अब एक और टाइप के questions करते हैं काफी simple सा question है यह बच्चे बहुत डर जाते हैं इसको देखके बता नहीं क्यों बहुत जादा ही डर जाते हैं difference between लिखिए difference between two digit number and number obtained by interchanging by interchanging that number is 90 यह यह कह रहा है कि मेरे एक number है मैंने कोई भी number लिया उसके मैंने digits interchange कर दिया जैसे 19 का क्या कर दिया 91 difference क्या आ रहा है मेरा ऐसा काम करने के बाद 90 okay so what is the difference what is the difference between the digits of that number what is the difference between the digits of the hk number good out यह यह पूछ रहा है कि जो मेरे डिजिट्स हैं फिर उन में आपस में कितना है डिफस्ट, बात याद रखना, कभी भी यह जो है, ना तो डेसिमल में हो सकता है, क्योंकि अब बताओ, जीरो से लेके 9 तक के अलफा नंबर होते हैं, आपके, जीरो, वन, टू, थी, फोर, फाइड, सेवन, एट, नाइन, तैन होगे, इसे ज़दाव डिफ्रेंस मेरे जा सकता नहीं, डेसिमल मेरे, जो भी डेसिमल के हो, यह टेन से ज़्यादा के अप्शन्स उनको तो पहली चैनल आप कर दिया अगर हो ऐसे क्वेशन्स में, ऐसे क्व आपको वैसे नहीं दिखाने हैं, आप्शन्स देखिए, अभी हम आगे बहुत ऐसे ऐलिमिनेट करने वाले हैं, 10, 11, चलो, अब बताओ, कौन से कौन से मैं पहली ऐलिमिनेट कर दूँ, यह तो आंसर होई नहीं सकते, आंसर मेरा क्या होगा, या तो 9 होगा, या, अब कैल्क प्रेक्शन शुरू करते हैं, एक बाद बताओ, अब एक छोटी सी बाद और बताओ मुझे, मैं आपको नंबर बोलता हूँ, 81, नंबर बोलता हूँ, 81, क्या इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, 8 x 10, प्लस 1 x 1, ये 10th digit, ये 1 digit, once 10th, अंगे 1000th पड़ा था न, ये 10th digit ये, so 8 को जब मैं 10 से मल्टिप्लाइ करूँ, और फिर 1 मैं आड करूँ, तो भी तो 81 आते हैं, अगर मैं 18 लिखूँ, तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, 1 x 10, plus 8 into 1, क्या ऐसे लिख सकता हूँ, ये नहीं लिख सकता, so बेटा, मेरे को ये दोनो quantities अभी पता नहीं, so क्या इनको मैं x और y लेलू, x y ले सकता हूँ, इनको फिर मैं, so मेरा question ये कहा रहे, 10 x plus y, क्योंकि ये एक number हुआ, equals 10 y plus x, क्योंकि ये दूसरा number बना, जब मैं interchange करूँगा, ये हुआ, plus 90, plus, so बेटा, याद रखना, x आपका 10th digit, y आपका 1st digit, solve करो इस equation हूँ, इस equation में कोई doubt, 90 मुझे question में given है, अगर कुछ और given होता मैं वो लेता, ठीक है, मेरको बस ये निकाल ला है, क्या निकाल ला है, what is x minus y equals to क्या, और दो option बचे हैं, मेरे पास, या तो 9 आएगा, या वो 10 आएगा, और कुछ आएगा है, एक answer आगे बेटा, 10, किसी का और कोई answer, क्या किसी का और कोई answer, 10, एक और answer, very good, सबका 10 आएगा, कैसे आएगा 10, सिंप्ली सी बात है, मैंने x को इधर ले आएगा, 9x equal 9y plus 90, चाहा है तो सबको x आएगा, 9 से डिवाइड करतो, क्योंकि सब डिविजिबल है, 10, so x minus y equals, so my option is option b, 10, easy, डर रहे थे न, जब question विदाया है, मैंने, और अब क्या निकला, कुछ निकला answer, निकल गया answer बिल्कुल ठीक, किसी को कोई doubt, किसी को कोई भी हलका सा भी doubt है, फ्लीज कूछ किसे, नहीं, चलो, तो हमारा fraction जो एक important topic है, ये भी इसे के साथ over, अब अगला topic बहुत important है, आपके आगे किस चीज़िस के लिए, और real life के लिए, किसी ने कभी पैसे उधार दिये हैं, किसी को, किसी का bank account है, या, bank account में कभी कुछ message आया है, ऐसा है, रुपीस 25 credited, yearly interest, किसी कुछ उस टाइम हलकी सी, कि हमने भी कुछ कमाया, चाहे 10 रुपे ही कमाया हो, चाहे 1 रुपे का इवे interest तो, जब credited का message आते तो अलग ही खुशे होती है, क्योंकि interest में हमारा हमेशा interest होता ही होता है, कमाई, सब को बसंदा, तो interest बेटा, आपने आस तो कितने types के पड़े हैं, कौनसे कौनसे, very good, simple का formula सबको याद होगा, बस यह याद रखना है, compound, इसका सब भूल जाते हैं, time के साथ, विचारे बुरा मान जाता है, यह विचारे बुरा मान जाते हैं सबसे, हाँ, compound interest, formula बताइए, future value याद आया कुछ, exponents में बिल्कुल, क्या होता है, चलिए मैं बता देता हूं आपको, a equals, a equals, p, 1 plus r t, 1 plus r, यह आपका होता है, r by 100, ऐसे होता है, कि अगर 5% दिया तो 5 by 100, और यहाँ पर क्या होता है, time period, थोड़ी देर में मैं आपको यह formula बता है, कैसे लिखने वाला हूं, दो मिन्ट और बाद मैं यह formula को ऐसे लिखूँँगा, a equals, p into 1 plus r by n, into tn, n क्या होता है, कि एक साल में मेरा कितनी बार interest लग रहा है, for example, t यह number of years होता है, n होता है, एक साल में कितनी बार, for example, अगर मैं half yearly बोलू, सो क्या मेरा interest किती बार लग रहा है साल में है, quarterly, 4 बार, by annually, by का मतलब क्या हुआ, अश्य मेने मेमरियानी साल में, 2 बार, monthly, साल में 12 बार, सो n मेरा 12, सो मेरा t, into 12, बेटा, by annually का मतलब क्या हुआ, साल में 2 बार, by का मतलब 2 होता है, by annually मतलब साल में 2 बार, और monthly मतलब, हर महीने, कितने महीने होता है, एक साल में, ठीक है, थोड़ी दिर में यह formula भी use करेंगे, तो मैं आपको suggest करूँगा, आप यह formula लेखिए, ठीक है, अब एक बार बतो, इससे तो मेरा amount आ गया, और अगर मैं आपसे, सिर्फ compound interest पूछूँ, तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, कि P1 यहाँ पर बस principle की वज़ा से है, तो R by N into TN, कि इस तीट आप बार बार पहले, जो है, 1 प्लस करके, आप पहले amount निकालेंगे, फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, माइनस करेंगे principle, इससे बढ़िया सीधा, आप 1 से multiply ना करके, आपका सीधा यह formula बन जाता है, ठीक है, N होता है, number of times, एक साल में आपका कितनी बार interest लग रहा है, चलिए, एक question से देखते हैं, आपको इतने अच्छे से समझ आया है, simple interest का ही करते हैं, compound में अभी हम जादा नहीं जाएंगे, simple interest का लिखिए, some invested in simple interest, simple interest में हमने कुछ some invest किया, amounts to 11,800 in 2 months, monthly year, and 12,700 in 3 months, 12,700 in 3 months, so how much sum was initially invested, एक हिंदू, यह equation formula का नहीं है, यह equation आपके mind का है, मैंने क्या बोला, यह question formula का नहीं, question आपके mind का है, यह आपके logical test करेगा, आपके logic कितना strong है, ध्यान से देखो, यह question में answer खुदी चुपा है, दो महिने बाद 11,800 बना, तीन महिने बाद 12,700 बना, तो बेटा, दो महिने, तीन महिने कितना गया हुआ, एक महिने का, एक महिने में में मेरेको कितना interest मिल रहा है, 900 कैसे आया, 12,700 माइनस, simple interest का क्या मतलब होता है, कि हर महिने आपको, same interest मिलेगा, हर महिने आपको, अध्यान से सुनना अगली बाद, तो जो 11,800 है किया, उसके भी हर महिने मेरेको 900-900 मिला हुआ, जो 11,800 है, क्या मेरेको 900-900 ही मिला हुआ दो महिनों में, तो 900 ही प्लस 900, तो 11,800 में से, अगर मैं 18,800 में करूँगा, क्या answer आएगा, मैंने क्या बताया, यह आपका formula का question नहीं है, यह आपका logic का question है, हर महिने अगर मेरेको 900 मिल रहा है, तो अगर मेरेको 2 महिने में, 11,800 बन गया माँँ, तो initially मैंने कितना डाला होगा, 10,000, तो आपके answer यागर 10,000 में खासे, वो options बताने की कोई जरूवत नहीं है, यह आपका थोड़ा सा अलग question है, और यह आ सकता है, क्योंकि इसमें calculation लूब भी नहीं है, बस mind लगाने, ऐसे questions के लिए ध्यान से आप prepare होके जाहिएगा, ठीक है, चलिए, अब करते हैं, एक normal question जो आप expect कर सकते हैं, दिखिए, RAM applied for loan of 12 lakh, RAM applied for loan of 12 lakh, ठीक है, Interest paid 3 lakh, बहुत अच्छे, Rate of interest, and time period, are the same, are the same, method of interest, आपका बेटा, simple interest, एक answer हमें आये, 4%, so you have to calculate, rate of interest, करिए calculate, so एक options देखिए, 4 interest, 4.5, 5%, 6%, so एक answer हमें मिला, 4%, 2 answer मिले हैं, 4%, और कोई, और किसी का कोई, answer, बेटा, 2 answer हमें मिल चुके, already 4%, इसरा answer भी 4%, देखते हैं अभी, तो बेटा, SI क्या होता है, P into R into T by, क्या मैं R और T को X ले सकता हूं, इसको मैं X ले सकता हूं न, नहीं समझे हम आना जहीं बच चोको, so 3,00,000 X into X by, चेक है, कोई डाउत है हां तक, so एस 100 से 2,00 गए, अभी क्या बज़े है, 12,000, क्या बज़े है, 12,000, so क्या 3,00, लाग दिवाइड बाइड 12,000 इकोल ग्स परसंट क्या 3 लाग दिवाइड बाइड बाइड 12,000 इकोल ग्स परसंट हा या ना हाँ सो यह 3 0 से 3 0 गए जिए बाइड 3 ले लाइड 12 करो 20 और हमें पता 25 किसका स्कोई रहा है 5 4 तो यह और आंसर इस 5% आपका 4% आंसर बिल्कु गलब है इसलिए मैंने लंबा method किया मैं समझ गया था आपने क्या कर दी आपने सीधा 3 lakh पो इधर कर दी और आपने सोचा हो तो बेटा यह 100 को आप भूल गए इस 100 को आप भूल गए तो मैंने क्या बताया झाला है झाल झाल चलिए अब अगला कोशिशन में पहले ही पतारो mathematically बहुत लंबा होने वाला है compound interest का formula सबको याद है I guess क्या बता है मैंने मैंने amount की बुला है मैंने compound interest बुला है अब बताओ c i equals क्या यह है formula compound interest का अब देखता है कैसे apply करते है find out find out the difference between compound interest on compound interest on rupees 420152 यह मेरा क्या हो गया P compounded half yearly and annually compounded half yearly and annually for one year add the rate 5% per annum 5% per अब इसमें दो question चल सकते हैं या तो आप पहले half yearly गा निकालो या आप फिर annually का निकालो फिर दोनों को less करो difference निकालो ऐसे करना चाहोगे क्या आप लोग ऐसे करना चाहोगे question कि पहले आप दोनों के figures निकालो और अगला फिर दोनों को ऐसे निकालना ठीक लग रहा है या shortcut बताऊं थोड़ा सा and annually कि दो cases है half yearly के और annually के अब एक बताते एक छोड़ी से trick अगर मेरे पास दो अलग अलग है लेकिन rate of interest same है बस मेरा क्या difference है n और मेरे को क्या निकालना दोनों का compound interest का difference सो मैं यह कर सकता हूँ यह को difference ही तो चाहिए है सीधा यह ऐसे कर देता हूँ समझगे क्या किया मैंने मैंने पहले दोनों को minus में किया फिर उसका p वाला part common लिया फिर मेरी equation बनी ठीक है मैंने common लोगा अगर मैं तो p बार आजेगा क्या p बार है मेरा तो क्या मैंने ठीक किया बिल्कुल क्या मैंने ठीक किया है बिल्कुल या नहीं किया आप लोग बताओ चलो value put करते हैं फड़ा फड़ा 4 to 0 बेटा ऐसे ऐसे figure आपको देंगे डरना नहीं है एक्जाम में ये दो मिंट में सॉल हो जाते है 5 by 100 n क्या है 1 तो यहां पर मेरे को कोई दिक्कत है नहीं है p क्या है 1 क्या बिटा 262.5 बिल्कुल ठीक है और यहां पर क्या आजेगा 5 by 200 क्यों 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 क्योंकि n मेरे क्या हो गया है 2 और यहां पर क्या आजेगा 2 ये क्लब ही तो किया है मैंने वो coincidentally आया लेकिन आपको ऐसे करना बढ़ेगा ठीक है चले हागे चले हागे चले हागे तो इसको क्या मैं लिख सकता हूँ 1 by 20 minus और यह क्या हो गया 1 by 40 प्रस्कुएर चले है मैं आपको वैसे बता देता हूँ मेरे कैसे आपको फॉर्मुला समझ आगया है क्या हुआ है तो सॉल्व करने की जगए अब हम पड़ा पड़ बस एंड की स्टीटमेंट लिख देता है सॉल्व आए होप आप परसे कर लेंगे 40 का स्कुएर बेरी गुड तो 1600 अब निरको यहाँ पर कॉमन लेना है तो 1600 इवाइड बे 20 कितना होता है तो 800 माइनस 1 अपॉन 1600 सोच लो 20 इंटो 80 हाँ तो जब मैं इस एक्वेशन को सॉल्व करूँगा मैं आपको आपको आंसर विदाया थे 262 पॉइंट कुग अब थोड़ी सी हमें पास्ट करने आगे के टोपिक्स भी करने ठीक है चले आगे अब आदे हमारे important topic profit and loss profit loss पता है सबको क्या होता है आपको बताने की ज़रूत है नहीं आप लोग इतने टाइम से familiar हो कोई है ऐसा जो non commerce background कब बताविटा profit हमारा जब हमारा selling price हमारी cost से ज़ाद हो और अगर मेरा cost से selling price cost ज़ाद है तो मेरा क्या हो जाएगा अगर आपको इतना सा concept पता है आपका question हो गया बस याद रखना हमें cost पर unit लिनी होती है क्या लिनी होती है क्योंकि selling price हमेशा पर unit ही given होता है आपने percentage कर ली आपने fraction कर लिया और profit loss आपको पता है तो देखते हैं आप ये खुद से कितने अच्छे से कर पाते हैं क्योंकि ये वही दो concept का mix है उही दो concept का mix है इसमें कुछ नया नहीं आएगा कुछ इसमें नया नहीं आएगा चलिए C purchased C purchased 20 dozens of banana C हमारा केले बेशता है उसने क्या कर आए 20 dozen केले खरीदे at rate of rupees 125 per dozen 125 पर दो ** 1 banana का कितना हुआ मेडrinывает 125 के अखर वो Move खरीदने लग गया तो बेचेगा कितने में 125 पर dozen इत्राज़ है बतायो एक बनानाका क्या rate होगा एक dozen में कितना items होते है 24 तो क्या आज़़ 125 by 12 को 15 मेरा एक बनाने का आ जाएगा करो 12.05 कैसे बेटा 10 तो यहीं पे आ गया मेरा यह आ रहा है आप एक बर वेरिफाई करें बताओ कैसे बेटा यह जो यह लगा है न जीरो यह आ गए है जीरो लगाने के लिए लगा है सीधा बोल लेका हूंग यह देख लिए 125 डिवाइड बाइ 12 ठेक है 120 यहां लिया तो कितना रह गया 5 तो यहां क्योंकि डॉट लग गया तो अल्रेडी जीरो यहां लग चुका है ठेक है 10 पॉइंट यह बेटा मेरा अप्रॉक्स है अप्रॉक्स है तो अंसर भी मेरा थोड़ा सा प्रॉक्स मिल जाएगा ठेक है चलिए मैं बेच रहा हूं लिखे सेलिंग प्राइज रुपीज 11 पर बनाना सेलिंग प्राइज रुपीज 11 पर बनाना प्रॉफिट परसंटेज क्या होगी मेरी ओप्शन्स हैं 5.5% 5.6% 5.7% 5.8% बताईए बताईए जल्दी बताईए बहुत ही स्ट्रेट टूदी पॉइंट कॉइट नहीं है कैसे निकालो मैं पर उनिट प्रॉफिट कितना है मेरा यह बताई पर उनिट प्रॉफिट मेरा कितना है बस इतना बताईए कैसे निकलेगा 0.6 कैसे निकला कॉइंट कैसे निकला कॉस्ट मेरी कितनी है 11 कॉस्ट है 11 यह selling price 11 cost मेरी है तो यह कितना है 66 क्यों 66 पर ख़ाद है 0 point तो हम मेरे को क्या निकालना है profit percentage तो इसका formula भीट हमने पढ़ा वह पहले profit divided by cost हमेशा cost per unit लेते हैं कभी भी यहाँ पे selling price मत ले लेना answer आपको क्या है ठीक answer है बिल्कुल very good तो लिए आगे चले यह street cut है अब हम असली question पर आते हैं लिखिए अब यह question जो हम करने वाले very important mark कर लीजेगा यह सर्फ इसी exam के लिए नहीं हर exam में जिसमें आप आएंगे जिसमें quant आएगा आएगा यह आएगा चाप किसी level का exam देदीजे government exam देदीजे कोई भी level का exam देदीजे ऐसा question एक आप expect हर हाल में कर सकते हैं ठीक है लिखिए और यह question कुछ नहीं है बस एक word play है आपके साथ बस words में खेलते हैं और कुछ नहीं करते हैं लिखिए एक स्कूटर है हमारा second hand हम बेच रहे हैं अगर मैं अपने स्कूटर वह 38,400 पर बेच हूं तो जो profit percentage मेरी बनी is equal to loss percentage incurred by selling the same scooter for Rs. 25,600 उसी स्कूटर को अगर मैं 25,600 में बेच हूं तो मेरा loss percentage भी उतना profit percentage उपर बेचने परता समझगे क्या हो रहा है इदर at what price should the scooter be sold scooter be sold for 35% profit बताओ, option भी जेदे तो मैं आपको पहली क्या आप solve करके verify कर सके 43,150 लिखिए 43,200 43,250 43,500 4 option आपको मिल गए बचाएगे क्या करूँ मैं इसके मैं गन्फ्यूज हो गया इस समझे क्या करूँगा भैस बस इतना बदाद question क्या कह रहा है और 35% निकालने के लिए क्या मुझे cost बता हो नहीं जी है cost कैसे निकालूँगा प्याला पॉइंट तो यह आगे सरा cost बताईए cost कैसे निकाले क्या मुझे दो selling price गिवन है क्या मुझे दो different selling price गिवन है हाँ या ना बस इतना बता दो प्याला है 38,000 प्यूसर है 25,000 यह loss में जा रहा है इसका मतलब it is less than the cost यह profit में जा रहा है इसका मतलब it is क्या मेरी cost कहीं बीच में होगी क्या मेरी cost कहीं बीच में होगी इसने बोला जो यहां तक का difference है वह ही यहां तक का difference है जो इतना difference है जो इतना difference है वह ही इतना difference है तो क्या यह difference को अगर मैं why लेता है तो यह difference भी y हुआ समझगे मैं क्या कह रहा हूँ अगर मेरे यह difference भी एक ही है यह difference भी उतना ही है बस अब इतना समझ लो तो अब मैं equation मनाता हूँ आम भाशा में क्या 38,400 को में x plus y लिख सकता हूँ y being the profit x being the समझगे कोई doubt यहां तक क्या 25,600 को मैं x minus y लिख सकता हूँ y being the loss x being the कोई doubt यहां तक एक elimination method पढ़ा था आपने किसी class में ज्याद है तो लिखिए eliminating equation 2 from 1 eliminating equation 2 from यह detailed working है बाद में बस आपको क्या करना है जो difference इन दोनों का है उसको divide by 2 करना है real life में यह बस मैं आपको समझा रहा हूँ logic कैसे पहुचे हैं बहां तक बेटा क्या यह 2y equals कितना आएगा है 12,600 ऐसे आया है 800 sorry 12,800 आगया तो y मेरा कितना है अब किसी भी equation में y की value put कर दो x आजाएगा so 25,000 बिल्कुल 25,600 प्लस में y equals 25,600 प्लस में समझगे कैसे इस वाली equation में x-y था यह so अगर मैं y को उस side ले गया तो x की value आजेगी obvious ही बात है selling price में अगर मैं loss add करूँगा तब ही तो मेरी cost आएगी logic आगे समझ so x आगे आपका अब मेरे को 35% profit पर बेचने है कैसे निकालो एक option तो यह था पहले इसका 35% निकालो फिर 32,000 में add करो और दूसरा और सरल option है 135 by 100 कर दूँगा profit percent मैंने क्या कर दी add कि अगर 100 रुपे पर बेचने पर 35% profit कमाने 100 के चीज़ पर तो मैं किसमे कितने बेचूँगा 135 में so बस मैंने वही logic अप्लाई किया करिए solve यह मेरी cost आगी मेरको 35% profit में पीछा तो मैंने क्या कर दी 100 plus profit percent answer आपने बताया 43,000 चाही option में है चाही option में है option देखो option दीए में मैंने so answer बिल्कुल ठीक है जब भी भी आप इस all करो न पेबर यह ज़रूर देख लिए अगरे option में है भी या नहीं पेबर बच्चे कुशी कुशी में कराते हैं फिर देखते हो option में तो था ही नहीं ठीक है चले आगे चले बेटा आगे अब छोटे से 2-3 points रहा गया है फिल्कुल छोटे छोटे profit and loss में कोई doubt किसी को 20 से जादा टफ आपका बनता ही नहीं कुछ लेंगे मेरे को इतने परसंट profit में बेचने क्या करूं तो सीधा इंटू 135 बाई 100 कोई doubt इस question में आगे समझ अगला topic लिखे mixture and amalgamation मैंने पहले ही बता है इसमें topics बहुत सारे लेकिन सारे क्या है logical based mixture and amalgamation ठेक है ये क्या होता है बेटा कि आप जो है कहीं बार ऐसा होता है कि कहीं ऐसे mixtures होते हैं ऐसे chemicals होते हैं जिन में आपको कुछ ना कुछ मिलाना बढ़ता है उसको dilute करने के लिए dilution सबको पता है क्या सबको dilution बता है क्या होता है कि बस उसका impact कम करने के लिए example देता हूँ अब अच्छे से समझा देगा एक cold drink का coca cola अबने सुने आपको होता है coca cola में 90% पानी होता है जो आप coca cola खरीते हो 90% सिर्फ पानी होता है 5% उसमें चीन डली होती है और जो coke का actual syrup है सिर्फ 5% होता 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 है कि वो 5% में भी इतना impact डाल देता है अगर मेरे को coca cola का impact बढ़ाना होगा तो मैं क्या सिरफ बढ़ा दूँगा जो coca cola का है और पानी अगर मेरे को coca cola का impact कम करना है क्या मैं पानी बढ़ा दूँगा और coca cola का कम कर दूँगा अपने आप तो बस यह mixture and amalgamation है कि दूद में पानी मिलाना है कितना मिलाओं दूद में यह करना है कितना करो कुछ भी नहीं है चले question लिखते है दूद में आपको समझ आजएगा क्या है topic इना mixture of इना mixture of लिखिए 120 लीटर 120 लीटर का एक mixture है 120 लीटर का एक mixture है ratio of ratio of vinegar समने सुना क्या होता है सब चाओं से खाते भी है डाल डाल के उपर extra vinegar vinegar सिरका है जिसको बोलते है आम भाशा में कि भाई आपने extra सिरका नहीं दिया समन कैसे खाऊंगा vinegar and water विनेगर में बहुत सारा पानी मिला होता है व्योंकि actual vinegar बहुत हाड होती है अगर आप only भी dip करेंगे थोड़े से आपको bristles हो जाएंगे चिक है vinegar and water का ratio है 7 is to 3 तो लाल 7 is to 3 है highly concentric highly acidic कहिए if ratio required is 3 is to 7 ratio विड़े कितना required है 3 is to 7 3 is to 7 how much water is needed vinegar मैं नहीं बढ़ा रहा water आड़ कर रहा हूँ क्या आड़ कर रहा हूँ चले पहले खुद से निकरने की कोशिश कीजिए इसमें होगा क्या फिर हम बताते हैं और जब हम बताएंगे तब आप कहेंगे क्या ही था यह पहले यह बताओ original mixture में vinegar की quantity कितने liters है कैसे निकालूँगा मैं vinegar बिलकुल vinegar कितना है 7 by total मुझे पता 120 क्या आएगा और यह क्या आएगा very good 84 ने 84 ही है 84 84 ही है मैं 36 में quantity आएड कर रहा हूँ तो क्या मैं इसको 36 plus x x सकता क्या quantity unknown है कोई doubt अप तक मैंने कुछ ऐसा out of the world बात करी है अभी नई very good अगर आपको इतना सा point समझा जाए न आपका answer over question over कैसे बेटा क्या मेरे को निया ratio पता है क्या मेरे को निया ratio पता है put करो values so 84 into 7 equals to 3 into 36 plus x चलो 3 भी अटा देते हैं आपके लिए तो 3 84 divided by 3 क्या होगा 2 28 28 28 28 7s are so final answer is और इसी के साथ आपको mixture and amalgamation जो की बहुत important topic है और जब exam में आते हैं बच्चों को बहुत रहाता है topic is over बेटा इसमें भी इतना ही level है quit out easy very good चलो भागे चलते हो अब mixture जो है chemicals का नहीं है अब mixture है boys and girls का ठीक है लिखिए ratio of boys and girls in a course ratio of boys and girls in a course in a course is 5 to 11 एक कोई भी course है उसमें boys and girls का क्या ratio है so boys 5x मान सकता हूं है girls क्या होंगी 11 बिल्कुल x बेटा 5 to 11 का मतलब क्या हुआ दोनों का same unit है यही मेरे को इस देखना था समझ गए समझ गए सो बेटा percentage increase in number of boys आपको देधी 15% टेक है किती देधी percentage increase in number of girls आपको किती देधी 25% 25% निकालो निया ratio से इस बिताना कौन कौन डर गया है देखकी question किसको समझ ही नियारा करूं क्या option में देदेता हूं आपको 23 is to 12 55 is to 23 23 is to 55 11 is to 5 कौन में बताएगा हमें इसमें करना क्या actually equation क्या बनेगी बेड़ा वही तो मैं पूछ रहा हूं आपने क्या बोला अब एक बात बताओ अगर मैं x plus 15% बोलूं क्या मैं इसको 115 x by 100 बोल सकता हूं 115 परसंट इंक्रीज तो हो गया ऐसे समझाता हूं मैं बोलो मैंने 100 में 15% आड कर दिया क्या ये 115 परसंट ही तो होगा तो क्या इसको मैं 115 परसंट x बोल सकता हूं जो भी परसंट इंक्रीज होता है उसको मूँपर आड करते है जो भी percent decrease हो तो उसको उपर less करते है तो बेटा क्या इसको मैं 115x बोल सकता हूँ तो यह कितना हो गया 115x by 100 और नीचे क्या हो गया बताओ 125x by ठीक बोल रहाँ गलत बोल रहाँ into 5x है बेटाई तर और इधर क्या है 11x ठीक है so 115 into 5x 125 into 11x निकालो रेश्यो बेटाई आपका 11 तो देखो किसी से डिवाइड होगा ने लेकिन यह 5 से डिवाइड हो सकता है 25 और इसको भी आप 5 से cancel out कर सकते हो 23 कर सकते हो न so बेटा 23x by so your answer is 23 is to quit out इसी के साथ merger and amalgamation is over कितना अचान टॉपिक था और लग कितना मुश्किल वाता शुरुवात में कुछ मुश्किल निकला कुछ मुश्किल निकला बेटा नहीं चलो अब हम जाते है थोड़ा सा arithmetic की तरफ arithmetic में हमारे mainly दो ही topic important है दो ही calculation important है बाकी सब वहाँ पे on the spot हो जाती है ठीक है दो important हम topics करेंगे उसमें बस जो कि आपको आने ज़रूरी है पहला लिखिए arithmetic उपर heading डाली arithmetic arithmetic एक चीज होती है least perfect square क्या होता है बेटा ये कि मुझे ये निकालना है कि तीन में को numbers दे दिये ये बताओ कि कौन सा ऐसा number है जो कि perfect square होगा जो कि इन तीनों से divisible हो बहुत टफ लग रहा है न सुनने में कि क्या है एक बात बताओ क्या 100 10 5 2 इन तीनों से divisible है क्या 100 एक perfect square number है क्या 100 LCM है इन तीनों का बस इसमें LCM निकालना है आपको पिर ये बताना है क्या वो LCM जो आया है वो perfect square है अगर वो नहीं है perfect square अपने आपने तो उसको बस square करते है समझ गए इतना सा काम करना है चलो करके लिखाए क्या करना है इसमें actually तो लिखिए वाट इस दे लिस्ट पर्फेक्ट square वाट इस दा लिस्ट पर्फेक्ट square नंबर वाट इस दिविसिबल वाए है 22, 55, 66 बच्चे ते बड़े नंबर देके डर जाते है ते बड़े नंबर देके बच्चे यी डर जाते है क्या आ गया लपसर LCM निकालना सबको आपता है ऐसे करते थे बच्च्च में टेबल बनाते थे कि पहले किससे माइनस करूं मैं पहले किससे डिवाइड करूं 11 दिख रहे है तीनों से दिविसिबल है 2 पहले इस 5 को मिठाते है 2, 1, 6 फिर अब 2 1, 1, 3 फिर 11 चलो बटाई इन तीनों को मल्टिप्लाई करे हो भी इन सबको 1, 1 फो किसी ने बताया क्या आ गए है 330, very good क्या है हमारे option में है ये perfect square options देख लीजिए पहले आपके options है 108, 900 456, 200 4, 35, 600 396, 00 अभी देख लेते हैं मैंने का अगर 330 है हमारा LCM तो ये इन तीनों से तो divisible है lowest common multiple तो perfect square निकाल लगे ले मैं ज्यादा मेहनत निकलूँ मैं सीधा इसका square कर दूँगा अब इसमें एक trick बताऊ मैं रहने दूँ एक इनोंने बताया 33 का square कर दो बिल्कुल ठीक है 2, 0, add कर दो क्या 33 को मैं 11 into 3 लिख सकता हूँ तो लो पहले 33 का square ही निकालो trick बाद में बताते हैं 33 का square क्या आया 33, 33 33,000 9 34, 33,000 plus 1 आयेगा नहीं आयेगा ऐसी 9, 9 9, 18 इसके आगे मैंने क्या कर दिया आपका answer complete कुछ था इस topic में क्या इस topic में कुछ भी लगा आगे चले एक बेटा में 11 का 11 का में एक rule बताना जातो multiplication का बहुत असान है कोई भी चीज को कर 11 से multiply करना है मालनो 123 को मिरको 11 से multiply करना हो तो सीधा मत multiply करने रग जाना सीधा उसको ऐसे लिख जाना 123, 123 353 चाहे आप खुद calculate करके देख लो आपका answer यह आएगा उसको बस ऐसे लिख दो add कर दो आपका answer same आएगा चाहे आप खुद calculate करके देख यह आपके बहुत सारे crucial minutes बचाने वाला है तो 11 बहुत आता है ठीक है चलो last topic that's important for the exam किस-किस में square root निकाले में 4, 5, 6 class में किस-किस को याद है कैसे निकालते हैं इसके trick में हम जाएंगे नहीं हम normal calculation करेंगे चलिए एक number देरों में 2.56 इसका मेर को निकालना है square root इसका निकालना है है यह perfect square अपने आपका है बस number बहुत छोटा है 1.4, 1.6 2.4, 2.6 अब जिन्होंने calculator चलाया वा हमको बता कितना असान है calculator में बस एक button दबाना है 1.6 answer है बिल्कुल लेकिन कैसे निकाले हम वहाँ पर हमारा calculator आपने तो सीधर निकाल देऊगा मन में सोचके 16 का है 16 का square 256 होता है और क्योंकि यहाँ पे नीचे 10 है इन्होंने मैं बता तब इन्होंने क्या करा इन्होंने क्या करा इनको क्योंकि याद था एक ट्रिक है कि आप time बचा लो क्या बचा लो time बचा लो कैसे 256 real life में 256 का square root है सबको बढ़ है 16 का है 225 15 का होता है 256 16 का होता है अब यहाँ पे इनको 2 0 दिख रहे है इसका मतलब अगर मैं 16 divided by 10 करूं 1.6 into 1.6 सो क्या नीचे भी 10 10 हो जाएगा सो नीचे बाए उपर 256 का यही आएगा क्या यही आएगा लेगिन हमेशा इतने असान नुमबर आपको मिलेंगे कहीं ऐसे रहेंगे जिनका perfect square भी नहीं होगा फिर भी आपको निकालने पड़ेंगे उस case में हम क्या करें बहुत आ सकते हैं कुछ भी दे सकते हैं वो लंबे-लंबे नंबर 5,6,10 दिजिट तक के भी दे सकते हैं चलो मैं ले रहे तो आपको example यह तो चलो easy था 2.33623 इसका मेरे को square root निकालो बताओ अब देख के बताओ निकल सकते हैं इसका देखो देखी वो शरीफ नंबर था उसका 2 minute में निकल गया यह शरीफ नंबर लग रहे किसी angle से फिलो मैं आपको option भी दे देता हूँ 3.205 3.215 3.225 3.235 और मुसीबत और मुसीबत वो तो calculator है calculator को भी अंदर रख और वैसे बताओ क्या calculator exam में loud है नहीं है अब क्या करें चलो और किसी के पास कोई trick याद है पिछली classes की अब बताओ प्राइंट एक्टराइजेशन से बिलकुल चलो अब ही देखते किस से होता है यह बेटा हम long division method से करेंगे long division method से ही हो सकता है यह prime factorization इसमें applicable नहीं होगा यह बहुत लंबे decimals है हम prime number निकालते है हमारा हो जाएगा दिल पूरा चलो 10 point क्या होता है 3 3 अब ध्यान से देखो और साथ साथ आप भी solve करो बिल्दा एक चीज होती है rule होता है जब भी हम pairing करते हैं इसमें क्या करते हैं pair का मतलब क्या होता है दो चीजों की जोड़ी जब हम decimal में होते हैं तो हम जाते हैं बेटा right to unit से आगे लेकिन जब हम decimal के इस par होते हैं तो हम उल्टा चलते हैं 33 का pair 62 का pair अब तो 3 बच्चा ऐसे पिसका क्या करूँ क्या मैं आगे एक 0 आड कर सकता हूँ क्या आगे 0 आड करने पिसकी value पर कोई impact आएगा बस एक 0 आड करके मैंने शुरू करें question एक बच्चा को कुछ बच्चे होते हैं समझदार वो देखते हैं कि 3 है तो 3 तो आएगा ही आएगा options देखते हैं वो पहले options में साब दिख रहा है कि 3 है ही है तो सीधा यह 3 ले लेते हैं क्या करना होते है बच्चली आपको आपको यह देखना होते है जो पहले दो डिजिट्स हैं यह सबसे close किस के square के है सबसे close किस के square के है तो 10 किस के square के सबसे close है 9 के square के है 81 यह 3 के square के है 3 9 माइनस किया 133 यह आगया अब बेटा मैं क्या करूँ इन दोनों को add करूँ गा लिखते रहे साथ में एक बाद में भूल जाओ गए 3 प्लस 3 add करना है क्या करना है add करना है कहीं लोग बोलते हैं इसको into 2 करना होता है कहीं लोग बोलते है add करना होता है इसको क्या करना होता है obviously बात हमेशा यह दोनों number same आएंगे चलो बेटा इन दोनों को add किया है 6 so मेरा पैलर डिजिट अब 6 होगा दूसरे डिजिट मुझे ऐसे निकालना है कि अगर मालनों में जैसे 61 into 1 करूँ तो क्या आएगा मेरको ऐसी निकालना है कि 62 into 2 करूँ क्या ही इससे कम आएगा यह थोड़ा सा में trial and error में जाऊँगा 22004, 2300 133, अब मैं अगर 33 करूँगा तो जादा हो जाएगा तो यही आएगा, तो बेटा 2, यहां पे क्या लिखो अब उपर भी 3.2 है तो अभी भी मेरको आगे करना बढ़ेगा, तो यहां पे क्या करूँ तो यहां पे क्या बचा 9, 9 बजगे इदर इदर से 62 में एंगला आड करूँगा अब मेरको इदर 62 लेना है और इदर कुछ ऐसा देखना है कि अगर मैं उससे ऐसे मिल्टिप्लाई करूँ तो वो इससे कट जाए तो बेटा साब दिख रहे है मज़े कि 62 इंटो 2 भी कर दूँगा, 622 इंटो 2 अब एक बाहर बताओ, सब में ये सेकिंड डेसिमल में डिफरेंस है तो 3.21 एक ही है 3.21 तो सेम है न 3.21 मैंने सिलेक्ट कर दिया आगे में बढ़ा ही नहीं वो अब आपके मर्जी आप पूरा सौल करना चाहे तो इंटाइम बचाने पेपर में तो option देखके मैंने क्या कर दिया, तो 3.21 गाई माग हम आगे जा सकते हैं लेकिन अब क्योंकि उम्हें टाइम बचाने exam में तो हम यहीं रुख जाएंगे differentiate क्या था 0, 1, 2, 3 यह difference था option में 1 वाला मेरको मिल गया 1 वाला मुझे बाकी सब तो same ही है, 5, 5, 5, 5 तो में को समझाएगे सका क्या निकले राइंग में 3, 1, 2, 1, 5 इसी के साद आपका CSET का quantitative aptitude खतम, all the best for your exams, may you excel in your exams, thank you so much